नमस्कार, फल्मी बीट में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ क्रितिका फल्मों में वापसी को लेकर बेताब है रिशी कपूर बोले अभी भी वही आक्टर हूँ मैं बॉले वर डाक्टर रिशी कपूर पिछले कई महीनों से अमेरिका के न्यू यॉक शहर में है और अपना इलाज करार रहे है अब ख़वर है कि वो जल्द ही भारत लोटेंगे और किसी बड़े प्रोजेक्ट के साथ फल्मों में वापसी करेंगे Bombay Times की एक रिपोर्ट के मुताबक रिशी कपूर ने बताया कि वो वापसी करने के लिए काफी excited है क्योंकि वो इतने वक्त तक फल्मों से दूर कभी नहीं रहे है रिशी ने आगे कहा कि मैं क्यामरा के आगे आने के लिए और इंतिजार नहीं कर पा रहा हूँ मुझे उमीद है कि मेरा फल्मों से टच चूटा नहीं है उमीद है कि मैं अभी भी वही अभी नेता हूँ मैं तक्रीबन एक साल तक फल्मों में काम नहीं करने के बाद वापसी करूँगा आपने इस इंतिव्यों में रिशी यहीं नहीं रुके उन्होंने आगे बताया कि उनकी वापसी के बारे में कई फिल्मेकर्स पता कर रहे हैं लेकिन उन्होंने अभी तक किसी भी फिल्म के लिए कमिटमेंट नहीं किया है उन्होंने कहा कि मैं तसली से फिल्में करना चाहता हूं ऐसा नहीं है कि मुझ में कोई दिक्कत है या मुझ में कुछ बदल गया है मैं वही शक्स हूँ उसी जोश के साथ मैं काम करूँगा मैं वापसी करना चाहता हूँ और पहले फॉर्म में आना चाहता हूँ हाँ जन दो फिल्मों के लिए मैंने पहले से कमिट्मेंट किया है उन्हें तो मैं पूरा करूंगा ही एक वो फिल्म है जिसे मैं दिल्ली में छोड़ कर चला आया था और दूसरी एक बंगाली हिट फिल्म का रिमिक है रिशी ने आगे बताया कि उन से मिलने के लिए बहुत से फिल्मेकर्स आये लेकिन उन्होंने अभी तक किसी से कोई कमिट्मेंट नहीं किया है एक बार मुझे मेरा प्लान क्लियर हो जाए मैं कब मुंबई लोटाओं रिशी कपूर ने इस बात को दोहराया कि पिछले 45 साल में ये कैमरा से पहली बार उनका इतना लंबा गैप है ताजा रिपोर्ट की मान तो रिशी कपूर अब पूरी तहां से ठीक है और वो लगभग 1-2 सितंबर को इंडिया वापस लोट सकते हैं बहराल आप भी हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि आप रिशी कपूर की वापसी के लिए कितना एक्साइटेड हैं इस वीडियो में इतना ही लेकिन आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा